नमस्ते बच्चों, मैं राकेश पूनिया आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपके अपने YouTube channel Achhi Shiksha Official पे। आज की जो हमारी क्लास रहेगी बच्चों वो रहेगी Modern india, आधुनिक भारत से। हिस्ट्री आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। फिजिक्स और बायो की क्लासें निरंतर आपको प्रोवाइड करवाई जा रही हैं हमारे द्वारा। हिस्ट्री आज और स्टार्ट कर रहे हैं हम, और हिस्ट्री में जो पोर्शन हम स्टार्ट कर रहे हैं वो Modern india का पोर्शन है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पीछे भी एग्जाम्स में पूछे गए हैं, इस पोर्शन से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं Modern india से। और उसके बाद हम मिडवल पढ़ेंगे और उसके बाद एंशिएंट इंडिया पढ़ेंगे। मिडवल की काफ़ी वीडियोज़ जो हैं हमने हमारे चैनल पर डाली हुई हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जा करके वहां से पढ़ सकते हैं बच्चों। ज़्यादा से अगर वीडियो अच्छी लगे ना बच्चों तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और चैनल के कमेंट में आप डाल करके बताएं कि भाई आपको कैसा लग रहा है, ठीक है, ताकि हम और अच्छे कंटेंट के साथ आपको पढ़ाएं और वैसे आपको लगेगा, फील होगा कि भाई समझ आ रहा है, ठीक है। तो let's start now, start करते हैं Modern india, आधुनिक भारत। आधुनिक भारत की अगर हम बात करें बच्चों तो आधुनिक भारत का पीरियड 1707 से लेकर के आपका और 1947, 1947 तक का जो पीरियड था, इस पीरियड में जितनी भी घटनाएं हुई 1707 से लेकर के और 1947 तक इस पीरियड में जितनी भी घटनाएं हुई वो सारी की सारी किस में आती हैं? आधुनिक भारत में। वो सारी की सारी किस में आती हैं? आधुनिक भारत में। 1707 में बच्चों मुगल एम्पायर के बादशाह औरंगजेब का क्या हो जाता है? देहांत हो जाता है, निधन हो जाता है। और उसके बाद पूरा का पूरा जो मुगल डायनेस्टी है वो क्या हो जाता है? पतन की तरफ बढ़ जाता है, यानी कि डाउनफॉल स्टार्ट हो जाता है मुगल साम्राज्य का। और उसी पोर्शन से जो है आधुनिक भारत की शुरुआत होती है। जहां से मुगल साम्राज्य पतन की ओर बढ़ता है वहीं से आधुनिक भारत की स्टार्ट जो है वो प्रारंभ होता है, वहां से आधुनिक भारत। तो आज हम स्टार्ट करेंगे। आज आधुनिक भारत में जो हमारा पहला टॉपिक रहेगा बच्चों वो रहेगा डाउनफॉल्स ऑफ मुगल या डाउनफॉल्स Of Mughal Era कह सकते हैं। Downfalls of Mughals, downfalls of Mughals, मुगलों का पतन, मुगलों का पतन। मुगल जो शासनकाल रहा, मुगलों का जो पतन का जो पीरियड रहा 1707 से लेकर के 1857, 1707 से लेकर के 1857 तक, ये डेढ़ सौ साल, ये डेढ़ सौ साल थे। इन डेढ़ सौ साल में पूरे के पूरे मुगल एम्पायर का क्या हो गया? पतन हो गया। इन डेढ़ सौ साल में पूरा का पूरा मुगल साम्राज्य है वो क्या हो गया? खत्म हो गया बच्चों। तो देखिए 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हुई। 1707 में death of Aurangzeb, death of Aurangzeb. और औरंगजेब की जब मृत्यु हुई 1707 में, वो कहाँ हुई बच्चों? अहमदनगर, अहमदनगर गुजरात, अहमदनगर महाराष्ट्र, अहमदनगर महाराष्ट्र में क्या हुई? औरंगजेब की मृत्यु हुई। बड़ा ही क्रूर शासक था मुगल साम्राज्य में, बड़ा ही कट्टर शासक था, बड़ी ही जो इसकी नीतियां थी वो अच्छी नहीं थी, इसकी जो नीतियां थी वो अच्छी नहीं थी। 1707 में इसकी क्या हुई? डेथ हुई। तीन मार्च, तीन, तीन मार्च 1707 को क्या हुई?
सर सोमवीर के नाम से बुक आई होगी।
औरंगजेब की डेथ हुई और 89 ईयर ओल्ड था उस समय, 89 वर्ष का था। 89 वर्ष की उम्र में क्या हुआ? औरंगजेब का देहांत हुआ। जब औरंगजेब का देहांत हुआ ना बच्चों, उस समय औरंगजेब के तीन जीवित पुत्र थे। उस समय कितने जीवित पुत्र थे औरंगजेब के? तीन जीवित पुत्र थे। वैसे तो पांच पुत्र थे औरंगजेब के, लेकिन तीन जीवित पुत्र थे।
फतेहाबाद फतेहाबाद राइट पे एक हेयर सैलून है।
पहला था मुअज्जम, पहला कौन सा था?
राइट पे एक हेयर सैलून है सर फुहारा
मुअज्जम। दूसरा था बच्चों आजम, आजम, और तीसरा था बच्चों कामबख्श,
आगे बुक डिपो को।
कामबख्श,
हाँ।
कामबख्श।
बोल देना सोमवीर की बुक में आपको
तीसरा कौन था? कामबख्श था। दो और पुत्र थे जिनका नाम था बच्चों मोहम्मद अकबर,
हाँ हाँ आगे बुक डिपो।
मोहम्मद अकबर, और दूसरा था मोहम्मद सुल्तान। ये दोनों के दोनों जो हैं औरंगजेब की नीतियों के विरोध थे, विरोध में थे।
क्या करवानी पड़ेगी ना?
औरंगजेब की जो नीतियां थी उनका क्या करते थे ये दोनों के दोनों पुत्र विरोध करते थे। कट्टर नीतियों के क्या थे ये? पक्षधर नहीं थे, कट्टर नीतियों के विरोधी थे। और औरंगजेब की मृत्यु से पहले ही इन दोनों पुत्रों का क्या हो गया था? देहांत हो गया था। लेकिन तीन पुत्र अभी जीवित थे, मुअज्जम, आजम और कामबख्श। जैसा कि आपको पता है बच्चों, जब कोई शासक जो है अपना शासन त्याग देता है, जब उस वो उस अपने शासन काल उसका समाप्त हो जाता है, तो नेक्स्ट जो शासक आता है जब तो उसके बीच गद्दी को लेकर के लड़ाइयाँ होती रहती हैं। ये पीछे भी हुआ, मुगल एम्पायर से पीछे भी हुआ, लेकिन यहाँ हम बात कर रहे हैं कि औरंगजेब के जो तीनों जीवित पुत्र थे उनके बीच भी गद्दी को लेकर क्या हुआ? संघर्ष हुआ। उनके बीच भी गद्दी को लेकर क्या हुआ बच्चों? संघर्ष हुआ। लेकिन हम बात करते हैं कि जब औरंगजेब की मृत्यु हुई 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हुई, तो हिंदुस्तान के ऊपर सबसे ज़्यादा फैला हुआ था मुगल साम्राज्य। हिंदुस्तान में सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा फैला हुआ था क्या? मुगल साम्राज्य। 21 सूबे, 21 सूबे थे उस समय पूरे हिंदुस्तान में। 21 सूबों पर अधिकार था किसका? मुगल साम्राज्य का। सूबे से हम यहाँ पे बात कर रहे हैं बच्चों प्रांत। सूबे का मीन क्या है यहाँ पे? प्रांत, यानी कि 21 प्रांतों के ऊपर अधिकार था किसका? मुगल साम्राज्य का। अब देखिए बात करते हैं, एक सूबा था अफगानिस्तान, अफगानिस्तान। एक सूबा कहाँ था? अफगानिस्तान। और चौदह सूबे थे बच्चों नॉर्थ इंडिया में। चौदह सूबे कहाँ थे? नॉर्थ इंडिया, उत्तर भारत में। और छह सूबे थे साउथ इंडिया में। छह सूबे कहाँ थे? साउथ इंडिया, दक्षिण भारत में। छह सूबे कहाँ थे? दक्षिण भारत में थे। अब दक्षिण भारत के छह सूबों की अगर बात करें ना कि दक्षिण भारत में कौन-कौन से छह सूबे थे, तो पहला था औरंगाबाद। पहला कौन सा था? औरंगाबाद। उसके बाद बरार, तेलंगाना, तेलंगाना, बीजापुर, खानदेश और हैदराबाद। हैदराबाद को उस समय कहा जाता था बच्चों गोलकुंडा। हैदराबाद को गोलकुंडा के नाम से भी जाना जाता था। तो ये छह साउथ इंडिया के अंदर प्रांत थे, छह सूबे थे साउथ इंडिया में जिनके ऊपर मुगल एम्पायर का अधिकार था। औरंगाबाद, बरार, तेलंगाना, बीजापुर, खानदेश, हैदराबाद, ये छह सूबे थे। अब बात करते हैं मुअज्जम के बारे में। जब 1707 में मृत्यु हो जाती है किसकी? औरंगजेब की। उस समय काबुल का क्या था? सूबेदार। काबुल का सूबेदार था कौन भाई? मुअज्जम। कौन था? काबुल का सूबेदार था मुअज्जम। आजम गुजरात का सूबेदार था। आजम कहाँ का सूबेदार था? गुजरात का सूबेदार था। और उसी के साथ साथ कामबख्श जो है वो कहाँ का सूबेदार था? बीजापुर का सूबेदार था। कहाँ का सूबेदार था? बीजापुर का। यानी कि पूरा का पूरा पर प्रांत का शासन इनके क्या आता था? अंडर आता था। अब जिस तरीके से अफगानिस्तान का शासक कौन था? मुअज्जम था, काबुल का सूबेदार। लेकिन जैसे ही इसको पता चला कि भाई औरंगजेब की मृत्यु हो गई है, तो ये वहां से भाग, भाग करके भारत आया। वहां से भाग करके कहाँ आया? नियर बाई आया दिल्ली के, आगरा पहुंचा ये। और इसने क्या किया? अपने आप को सुल्तान घोषित, घोषित करने की पूरी ठान ली कि भाई अगला जो सुल्तान बनेगा वो कौन बनेगा? मैं बनूंगा खुद। ये किसने सोचा? मुअज्जम ने सोचा। लेकिन इसकी लड़ाई दो और भाइयों के साथ भी थी, क्योंकि गद्दी तो तीनों को चाहिए ना, गद्दी तो इन तीनों को चाहिए थी, ठीक है। तीनों के मन में ये था कि भाई मैं सरदार बनूंगा, मैं बनूंगा, मैं बनूंगा। लेकिन देखिए मुअज्जम काबुल से दौड़ करके भाग करके आया यहाँ पे सरदारी लेने के लिए, मुगल बादशाह बनने के लिए। अब बात करते हैं सत्तर, अब बात करते हैं एक और प्रसिद्ध व्यक्ति यहाँ पे हुआ, अशद खान। अशद खान औरंगजेब का वजीर था बच्चों, औरंगजेब का एक वजीर था अशद खान। अशद खान, अशद खान औरंगजेब का वजीर था और इतना विश्वास पात्र व्यक्ति था ये, औरंगजेब के को इसके ऊपर इतना बिलीव था कि इसको इकतीस ईयर तक, इकतीस ईयर तक ये वजीर बना करके रखा। लगातार इकतीस साल तक ये मुगल एम्पायर में औरंगजेब के शासनकाल में वजीर रहा, इकतीस साल तक, इतना विश्वास पात्र था ये। अब बात करते हैं बच्चों, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं।
कि भाई मुअज्जम जो है वो आगरा पहुंचा क्योंकि उसको क्या चाहिए था? शासन चाहिए था। उसको क्या बनना था? शासक बनना था। किसका? मुगल एम्पायर का। किसका शासक बनना था? मुगल एम्पायर का। कुर्सी पता नहीं व्यक्ति को कहाँ से कहाँ पहुंचा देती है। कुर्सी के लालच में वो कहाँ से, काबुल से भाग करके पहुंच गया कहाँ पे? आगरा में। यहाँ एक प्रसिद्ध युद्ध हुआ बच्चों, जजाओ का युद्ध 1707 में। 1707 में बैटल ऑफ जजाओ, बहुत बार पूछा गया है, बैटल ऑफ जजाओ, जजाओ का युद्ध, जजाओ का युद्ध बहुत बार पूछा गया है बच्चों, जजाओ का युद्ध, battle of Jajau. Battle of Jajau किस किस के बीच हुआ? तो यहाँ पे मुअज्जम, मुअज्जम और मुअज्जम के साथ साथ आजम, मुअज्जम के साथ साथ आजम। और इस युद्ध में आजम का साथ दिया किसने? औरंगजेब के भरोसेमंद वजीर ने, असद खान ने। असद खान ने क्या दिया? इसका साथ दिया। लेकिन बाकिस्मती आजम क्या गया? पराजित हुआ। बाकिस्मत आजम क्या हुआ? पराजित हुआ। और आजम के पराजित होने के बाद आजम की हत्या कर दी किसने? आजम के बड़े भाई मुअज्जम ने। आजम की हत्या कर दी आजम के बड़े भाई मुअज्जम ने, क्योंकि उसको शासक बनना था। मुगल एम्पायर का क्या बनना था? उसको शासक बनना था। वो चाहता था सत्ता तेरे हाथ में आए और तू क्या करे? राज करे। तू क्या करे? राज करे। अब 1707 में क्या हुआ भाई? इस अपने भाई को हरा करके गद्दी पे बैठ गया, मुगल एम्पायर का बादशाह बन गया। कौन? मुअज्जम। लेकिन मुअज्जम नाम से नहीं, बहादुर शाह प्रथम के नाम से। किस नाम से? बहादुर शाह प्रथम की उपाधि धारण की 1707 में बहादुर शाह प्रथम की उपाधि धारण की और बहादुर शाह प्रथम के नाम से क्या हुआ? गद्दी पर बैठ गया बहादुर शाह प्रथम, बहादुर शाह फर्स्ट। इसको एक और नाम से भी जाना जाता है बच्चों, शाह ए आलम, शाह ए आलम, शाह ए आलम, बहादुर शाह फर्स्ट, बहादुर शाह प्रथम, या दूसरा नाम क्या रहेगा इसका? शाह ए आलम। दूसरा नाम क्या रहेगा? शाह ए आलम। दूसरा नाम क्या रहेगा इसका? शाह ए आलम रहेगा बच्चों। अब देखिए बहादुर शाह जो शासक बना वो सबसे ज़्यादा उम्र में बना। बहादुर शाह, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है बच्चों कि बहादुर शाह सबसे ज़्यादा उम्र में शासक बनने वाला कौन था? मुगल शासक था। पैंसठ वर्ष की आयु में बहादुर शाह पैंसठ वर्ष की आयु में मुगल एम्पायर का बादशाह बना। उसके बाद सबसे कम उम्र की बात करें तो अकबर बना था। उसके बाद बात करें तो इसको क्या कहा जाता था? बूढ़ा शासक भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? बूढ़ा शासक भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था बच्चों? बूढ़ा शासक भी कहा जाता था। और सबसे ज़्यादा उम्र में ये क्या बना था? शासक बना था मुगल एम्पायर का। उसके बाद बात करते हैं कि भाई इसका जो शासनकाल था, इसका जो रूलिंग पीरियड था, इसका जो रूलिंग पीरियड था वो कब से कब तक था? तो 1707 से लेकर के 1712 तक, 1707 से लेकर के 1712 तक ये मुगल साम्राज्य में क्या रहा? बादशाह रहा। मुगल साम्राज्य में क्या रहा? ये बादशाह रहा। और इसको एक और नाम से भी जाना जाता है बच्चों, साहे बेखबर। इसको एक और नाम से भी जाना जाता है साहे बेखबर। साहे बेखबर के नाम से भी इसे जाना जाता है। एक प्रसिद्ध हिस्टोरियन हुए, एक प्रसिद्ध इतिहासकार हुए बच्चों खफी खां। एक प्रसिद्ध इतिहासकार हुए खफी खां, खफी खां एक प्रसिद्ध हिस्टोरियन हुए खफी खां। खफी खां ने इनको क्या कहा था? साहे बेखबर। खफी खां ने इनको क्या कहा था? साहे बेखबर कहा था। अब देखिए 1707 के बाद 79 में, 1709 में इसने अपने दूसरे भाई, कौन से, कौन से? कामबख्श। दूसरा भाई कौन सा था आजम के बाद? कामबख्श। कामबख्श की भी क्या करवा दी भाई? हत्या करवा दी, ताकि ये उसके रास्ते में रोड़ा ना बने। कामबख्श की हत्या करवा दी हैदराबाद के पास। कहाँ हत्या करवा दी? हैदराबाद के पास। और कामबख्श जो है सूबेदार था कहाँ का? बीजापुर का। कहाँ का सूबेदार था कामबख्श बच्चों? बीजापुर का था। तो 1709 में मुअज्जम ने यानी कि बहादुर शाह फर्स्ट ने क्या किया, अपने दूसरे छोटे भाई कामबख्श की क्या करवा दी? हत्या करवा दी। कहाँ? हैदराबाद के निकट। कहाँ करवा दी हत्या बच्चों? हैदराबाद के निकट करवा दी। अब एक क्वेश्चन और भी पूछा जाता है, यहाँ से पूछ लिया जाए कि भाई इनकी मदर कौन सी, कौन थी, किसकी कोख से ये पैदा हुआ, इसकी मदर कौन थी, किसकी कोख से ये पैदा हुआ? तो इसकी मदर थी नवाब बाई। कई बार पूछ लिया जाता है, बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। नवाब बाई, नवाब बाई, नवाब बाई, इनकी माता का नाम क्या था? नवाब बाई। और नवाब बाई राजौरी के राजा, नवाब बाई राजौरी के राजा राजू की पुत्री थी। राजौरी के राजा राजू की पुत्री थी नवाब बाई, जो औरंगजेब की पत्नी थी। और औरंगजेब का बेटा था कौन? बहादुर शाह फर्स्ट। तो औरंगजेब किसकी कोख से, सॉरी बहादुर शाह फर्स्ट किसकी कोख से पैदा हुआ था? नवाब बाई की कोख से क्या हुआ था? पैदा हुआ था। उसके बाद देखिए हम बात कर रहे हैं नेक्स्ट टर्न की कि भाई इसकी जो नीतियां थी वो कैसी थी। अब हमने सुना कि औरंगजेब तो था वो बड़ा कट्टर था, औरंगजेब क्या था? बहुत ही कट्टर था, लेकिन ये बड़ा ही मेल मिलाप वाला व्यक्ति था। ये सोच रहा था कि तेरे बाप ने जो कारनामे किए हैं उनको तू थोड़ा सा सुधार, ताकि लोगों के बीच तेरा आधिपत्य बना रहे, लोगों के बीच तेरी पावर जो है वो बनी रहे। इसने मेल मिलाप वाली जो है नीति अपनाई। इसने क्या अपनाया? मेल मिलाप वाली नीति अपनाई बच्चों, मेल मिलाप की नीति, मेल मिलाप की नीति अपनाई इसने, मेल मिलाप की नीति अपनाई। अब मेल मिलाप की जब इसने नीति अपनाई तो सबसे पहले बुंदेलखंड सरदार छत्रसाल और जाट शासक चूड़ामन, बुंदेलखंड, बुंदेल, बुंदेलखंड सरदार छत्रसाल और उसके साथ साथ जाट शासक थे चूड़ामन,
यूपीएससी लेवल
जाट शासक चूड़ामन, जाट शासक चूड़ामन भरतपुर के शासक थे ये, राजस्थान की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ। इनके साथ भी इसके किस प्रकार के व्यवहार थे? मैत्रीपूर्ण, मैत्रीपूर्ण संबंध थे इनके साथ इसके। ये इसके सहयोगी थे, मेल मिलाप की इसने नीति अपनाई, इसने इसके ये सहयोगी थे, इसके क्या थे ये सहयोगी थे। उसके बाद बात करते हैं बच्चों, इसने और क्या काम किया। इसने आते ही, औरंगजेब ने जजिया कर लगाया था, इसने आते ही क्या किया, सबसे पहले जजिया कर बंद किया।
मुसलमानों पर लगने वाला कर।
जजिया कर क्या कर दिया इसने, बंद कर दिया। क्या कर दिया, बंद कर दिया। जजिया कर की बात करें कि जजिया कर क्या होता है बच्चों, एक प्रकार का टैक्स होता है, नॉन मुस्लिम, नॉन मुस्लिम गैर मुसलमानों से ये टैक्स वसूल किया जाता था, जो मुसलमान नहीं होते थे उनसे ये टैक्स वसूल किया जाता था जजिया कर। तो इसने जजिया कर को क्या किया, प्रतिबंधित किया, जजिया कर पे प्रतिबंध लगा दिया। उसके साथ साथ मेल मिलाप की इसने नीति अपनाई, उसके साथ साथ मेल मिलाप की इसने क्या की, नीति अपनाई। अब देखिए बात करते हैं इसके शासनकाल में, बात करते हैं राजस्थान राज्य की, राजपूताना राज्य की। राजपूताना राज्य की बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान में इसके जो है संबंध राजपूतों के साथ कैसे थे। देखिए राजपूताना, राजपूताना राज्य की बात करें तो राजस्थान में राजपूताना राज्य उस समय दो हिस्सों में बटा हुआ था। पहला था मारवाड़, पहला आपका क्या है मारवाड़, और दूसरा जो आपका रहेगा, पहला आपका मारवाड़, जिस मारवाड़ का उस समय शासक कौन था, अजीत सिंह, महाराजा अजीत सिंह, मारवाड़ जोधपुर, हाँ जोधपुर, जोधपुर को, मारवाड़ को अभी क्या कहा जाता है, जोधपुर कहा जाता है। और दूसरा था बच्चों आपका आमेर, दूसरा जो शासक था राजपूताना वो कौन सा था, आमेर, जो अभी जयपुर के नाम से प्रसिद्ध है, जयपुर के नाम से, जयपुर को ही पहले आमेर कहा जाता था। और यहाँ जो शासन करता था महाराजा सवाई जयसिंह, महाराजा सवाई जयसिंह क्या करते थे, यहाँ पे शासन करते थे। पहले ये दोनों ही राजपूताना राज्य औरंगजेब के समय में मुगल शासन के अधीन क्या करते थे, शासन करते थे, मुगल एम्पायर के अधीन शासक शासन करते थे। लेकिन जैसे ही 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हुई तो अजीत सिंह ने अपने आप को क्या कर दिया, स्वतंत्र घोषित कर दिया। मुगल
नहीं
स्वतंत्र घोषित कर दिया। मुगल एम्पायर से, मुगल शासन से क्या कर दिया, अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया, अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया। अब 1707 में जैसे ही अजीत सिंह ने क्या किया, अपने आप को स्वतंत्र घोषित किया ना मुगल एम्पायर से, तो भाई यहाँ पे मुअज्जम ने सोचा, यानी कि बहादुर शाह फर्स्ट ने सोचा कि ये तो विद्रोह की नीति पैदा हो गई है मुगल साम्राज्य के प्रति, ऐसे तो पतन हो जाएगा हमारा। तो भाई पहुंचा कहाँ पे, आमेर। सबसे पहले राजपूताना राज्य में कहाँ पहुंचा, आमेर पहुंच गया। कौन पहुंच गया भाई, आमेर सबसे पहले पहुंच गया कौन, बहादुर शाह। आमेर पहुंचा कौन, बहादुर शाह फर्स्ट। कौन पहुंचा, बहादुर शाह प्रथम। क्या कहाँ पहुंचा, आमेर पहुंचा। और वहां जाकर के जयसिंह को उसने गद्दी से हटाया और विजय सिंह को राज्य का प्रभारी बना दिया। विजय सिंह को क्या किया, राज्य सौंप दिया। और उसके बाद ये कहाँ पहुंचा, आमेर के बाद जैसे ही आमेर में विजय सिंह को प्रभारी बनाया मुगल राज्य संभालने के लिए, विजय सिंह को गद्दी दी आमेर की, उसके बाद कहाँ पे पहुंच गया, मारवाड़। कहाँ पहुंचा, मारवाड़ पहुंचा। और यहाँ मारवाड़ जब पहुंचा तो मारवाड़ के राजा अजीत सिंह ने इसके सामने क्या किया, अजीत सिंह ने आत्मसमर्पण कर दिया। अजीत सिंह ने क्या किया, आत्म समर्पण। अजीत सिंह ने क्या किया, आत्मसमर्पण किया और माफ़ी मांगी कि मैं आपके अधीन काम करने के लिए क्या हूँ, तैयार हूँ, मैं आपके अधीन कार्य करने के लिए क्या हूँ, तैयार हूँ। अब उसके बाद यहाँ से कहाँ चला गया, ये दक्षिण भारत चला गया। कहाँ चला गया, दक्षिण भारत चला गया। और जब यहाँ से दक्षिण भारत चला गया तो यहाँ पे मारवाड़ के राजा अजीत सिंह ने क्या किया, आमेर के नए राजा विजय सिंह को पराजित करके, इस पे आक्रमण करके आमेर को अपने अधिकार में ले लिया। आमेर को अपने अधिकार में ले लिया, आमेर को अपने अधिकार में ले लिया। किसने, मारवाड़ शासक अजीत सिंह ने। किसने ले लिया, मारवाड़ शासक अजीत सिंह ने। यहाँ पे देखो बहादुर शाह फर्स्ट जो है ना, उसकी नीति हमेशा ही मैत्रीपूर्ण संबंध और मेल मिलाप वाली रही, लेकिन एक सबसे बड़ा कारण रहा सिखों के साथ इसकी नहीं जम पाई, सिखों के साथ इसकी नहीं जम पाई। सिखों के साथ जो मैत्रीपूर्ण नीति थी ना, वो इसकी कामयाब नहीं हो पाई। क्यों नहीं हो पाई, देखिए सत्रह सौ सात में, सत्रह सौ सात में जैसे ये शासक बना तो इसके पिता औरंगजेब ने सत्रह सौ सात ईस्वी में जैसे ये शासक बना तो सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह के साथ इसने क्या की, गुरु गोविंद सिंह के साथ संधि कर ली। गुरु गोविंद सिंह के साथ संधि कर ली। गुरु गोविंद सिंह के चार पुत्रों की मृत्यु भी किसके हाथों हुई थी, इसके पिता औरंगजेब के हाथों हुई थी, इसके पिता औरंगजेब के हाथों से हुई थी। और सोलह, गुरु गोविंद सिंह ने सोलह निन्यानवे, सोलह सौ निन्यानवे में खालसा पंथ की स्थापना की, खालसा पंथ की स्थापना की। मुगलों से लोहा लेने के लिए, मुगलों से टक्कर लेने के लिए खालसा पंथ की स्थापना की गुरु गोविंद सिंह ने 1699 में। और 1707 में जब संधि की तो उसके कुछ समय बाद ही 1708 में गुरु गोविंद सिंह की क्या हो गई? मृत्यु। गुरु गोविंद सिंह की क्या हुई? गुरु गोविंद सिंह की क्या हो गई बच्चों? मृत्यु हो गई। और जैसे ही गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु कहाँ हुई? महाराष्ट्र के नांदेड़ में। कहाँ हुई? Nanded, Maharashtra. Most important class है बच्चों ये हिस्ट्री की, मॉडर्न हिस्ट्री की मोस्ट हायर लेवल का करवा रहा हूं मैं आपको, बिल्कुल जीरो पॉइंट से करवा रहा हूं। ये आईएएस, यूपीएससी सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सभी स्टेट एग्जाम की बात कर लें, चाहे चाहे सीजीएल की बात कर लें, यूपीएससी की बात कर लें, सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों ये टॉपिक। बहुत से क्वेश्चन यहाँ से निकलते हैं। 1708 में गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु हुई, कहाँ? नांदेड़, महाराष्ट्र में। और जब गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु हुई तो उन्होंने कहा कि मेरे बाद सिखों का कोई गुरु नहीं होगा, मेरे बाद सिखों का कोई गुरु नहीं होगा। गुरु ग्रंथ साहिब की क्या की जाएगी? आगे से पूजा की जाएगी, जो सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव ने लिखा था गुरु ग्रंथ साहिब। तो खालसा पंथ की अगर मैं बात करूं तो खालसा पंथ का आगे नेतृत्व किसने किया? सेनापति ने किया। किसके सेनापति ने नेतृत्व किया? 1708 में गुरु गोविंद की मृत्यु के बाद गुरु गोविंद सिंह का जो सेवक था, जो सेनापति के रूप में आगे बढ़ के चला खालसा पंथ की तरफ। किसकी तरफ? खालसा खाल, खालसा पंथ का सेनापति कहा कहलाया कौन? बंदा बहादुर सिंह। कौन? बंदा बहादुर सिंह। कौन कहलाया? बंदा बहादुर सिंह। अब सेवक था किसका? गुरु गोविंद सिंह का सेवक था बंदा बहादुर सिंह। और खालसा पंथ का क्या कर रहा था? नेतृत्व कर रहा था। खालसा पंथ का क्या कर रहा था? नेतृत्व कर रहा था। और ये लोहा लेने के लिए तैयार था किससे? बहादुर शाह से। किससे? बहादुर शाह। अब बहादुर शाह प्रथम जो था ना, उसने भी क्या किया? बंदा बहादुर से मिलकर के भी संधि करने की कोशिश की। बहादुर शाह प्रथम ने बंदा बहादुर सिंह के साथ मिलकर के संधि की कोशिश की, लेकिन बंदा बहादुर ने क्या किया? इनकार किया। अब बंदा बहादुर ने 1712 में, बंदा बहादुर ने 1712 में लुधियाना के पास सरहिंद नामक जगह पर अपना अधिकार स्थापित किया। सरहिंद नामक, सरहिंद का युद्ध लुधियाना के पास है ये, सरहिंद नामक जगह पे अपना अधिकार स्थापित किया, सरहिंद को जीता 1712 ईस्वी में। और उसके बाद मैं बात करूं बच्चों, 1712 नहीं, थोड़ी यहाँ पे गलती हुई है, 1710, 1710। और उसके बाद 1712 में, उसके बाद 1712 में, 1712 में पंजाब के लोहगढ़ के पास, पंजाब में लोहगढ़ नामक जगह है एक, लोहगढ़ में बंदा बहादुर को 1712 में पंजाब के लोहगढ़, लोहगढ़ पे बंदा बहादुर को घेर लिया। किसने घेर लिया भाई? बहादुर शाह ने।
बहादुर से
बहादुर शाह फर्स्ट ने, बहादुर शाह फर्स्ट ने बंदा बहादुर को घेर लिया और इनका युद्ध हुआ। इस युद्ध में बहादुर शाह, बंदा बहादुर का, बंदा बहादुर क्या हुआ? पराजित। इस युद्ध में बंदा बहादुर पराजित हुआ, लेकिन इस पूरे के पूरे टाइम पीरियड में, इस पूरे के पूरे युद्ध में बहादुर शाह फर्स्ट की भी क्या हो गई? मृत्यु हो गई। बहादुर शाह फर्स्ट की भी क्या हो गई? मृत्यु हो गई। और इसका शासनकाल यहीं से क्या हुआ? खत्म हुआ। बंदा बहादुर फर्स्ट का शासनकाल यहाँ से क्या हो गया? खत्म हो गया। यानी कि इसका जो रूलिंग पीरियड था वो कितना था? 1707 से लेकर के सत्रह तो सत्रह सौ बारह तक, 1707 से लेकर के 1712 तक। अब 1712 में इसकी मृत्यु के बाद अब ये क्वेश्चन खड़ा हो गया, भाई मुगल एम्पायर का अगला बादशाह कौन होगा? फिर से क्या हुई? गद्दी को लेकर के लड़ाई हुई। वो अगले पीरियड में हम पढ़ेंगे डाउनफॉल्स ऑफ मुगल के अगले पूरा का पूरा डेढ़ सौ साल, हमने बताया पूरा का पूरा डेढ़ सौ साल यानी कि पतन में मैं आपको वो सारे के सारे शासक बताऊंगा जिन्होंने क्या किया, मुगल एम्पायर को ख़त्म करने में पूरी की पूरी भूमिका निभाई। ये आधुनिक भारत का पोर्शन है बच्चों। तो स्टार्टिंग कहाँ से होएगी आधुनिक भारत के पोर्शन की? Downfall Of Mughal, मुगल पतन से ही प्रारंभ हो गया 1707 से और उन्नीस सौ सैंतालीस तक का पूरा का पूरा जो भारत है वो क्या कहलाता है? हमारा आधुनिक भारत कहलाता है। बच्चों अगर वीडियो आपको पसंद आई हो ना तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको पर नोटिफिकेशन की वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।